नमस्कार, मेरा नाम है विशाल और आप देखना शुरू कर चुके हैं thinQ360। जैसा कि वादा है हमारा कि हर रोज लेकर आएंगे किसी एक राजनीतिक मुद्दे पर एनालिसिस, और आज एनालिसिस करेंगे पीसीसी चीफ गोविंद डोटासरा के एक इंटरव्यू के बाद क्या गर्मा गर्मी बढ़ी है Rajasthan की राजनीति गलियारों में। चर्चा करने के लिए दो लोग लगते हैं, मेरे साथ होते हैं thinQ360 के सरपंच प्रदीप बीदावत जी। सर स्वागत है।
जी।
गोविंद डोटासरा, गो, गोविंद डोटासरा का बयान आया है, उन्होंने कहा है कि 4 जून के बाद मुख्यमंत्री बदले जाएंगे Rajasthan के। तो क्या बीजेपी अपने मुख्यमंत्री को बदलने वाली है? क्योंकि कुछ दिनों पहले ही प्रधानमंत्री मोदी ने पीठ थपथपाई थी भजनलाल शर्मा जी की, और ऐसा ही हरियाणा में भी हुआ था।
जी, उसके बाद चर्चाएं शुरू हुई कि जैसे मनोहर लाल खट्टर की तारीफ करते हैं प्रधानमंत्री मोदी और अगले दिन उनकी जगह नए मुख्यमंत्री हो जाते हैं।
हम्म।
तो जब टोंक सवाई माधोपुर में दूसरे चरण का चुनाव था तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तारीफ की bhajanlal Sharma की। इसके बाद में ब्यूरोक्रेसी में किंचित ये चर्चा चल पड़ी। अब इसे फिलहाल तक तो एक अफवाह के तौर पे ही देखा जा रहा है, लेकिन परफॉर्मेंस क्या रहती है भजनलाल शर्मा की, क्योंकि यह अश्योरेंस के 25 सीटें 5 लाख के अंतर से, तो बड़ा वोटर निकला नहीं कि जीत तो रही हैं, ठीक है।
हम्म। हम्म।
यह तो चीज फैक्ट रही है कि Rajasthan में 2014 में बीजेपी 25 की 25 सीटें जीती थी, 9 के मुकाबले बड़े पैमाने पे वोट शेयर बढ़ा, तब भाजपा जीत पाई। 14 के मुकाबले और बड़े पैमाने पे वोट बैंक बढ़ा Rajasthan में और भाजपा और ज्यादा वोटों से जीत पाई। तो यह जो नारा है 5 लाख वोटों से जीतने वाला, जो कि असंभव सा लग रहा था कि सवा पांच करोड़ वोट हैं, उसमें आप सवा करोड़ से अधिक के मार्जिन की बात कर रहे हैं, जबकि एक गठबंधन लड़ रहा है पूरा, बसपा अलग से लड़ रही है, वोट कास्टिंग आपकी नहीं हो रही है, जो टोटल वोट पड़ रहे हैं तो 60-65% के आसपास वोट पड़ रहे हैं, मतलब 3 करोड़ के आसपास आपके वोट पड़ रहे हैं, उसमें आप सवा करोड़ मार्जिन देख रहे हैं,
बहुत बड़ा एक नंबर है ये।
तो ये बड़ा नंबर है। तो ये प्रैक्टिकली नंबर डिसाइड करने में फेल्योर है, और नंबर डिसाइड करने में भी फेल्योर है, और टारगेट डिसाइडिंग भी अनअचीवेबल टारगेट जो है वो साइकोलॉजी में कहा जाता है कि अतिरंजना से भरे हुए, अतिशयोक्ति से भरे हुए टारगेट अगर आप तय करते हैं तो फिर अचीव करना मुश्किल हो जाता है। और आपके साथियों को लगता है फिर वो या तो आपके पास इतनी ऊर्जावान टीम हो।
टीम हो।
आप ये देखिए कि उसमें भाजपा नाकाम रही है, भाजपा वो या सरकार Rajasthan के मुखिया जो है वोट परसेंट Rajasthan में प्रभावी नहीं हुआ। दूसरे चरण में कह रहे हैं मतदान बढ़ा, लेकिन पिछली बार भी 5% बढ़ा था, उतना भी इस बार नहीं बढ़ पाया। तो कुल मिला के Rajasthan में भाजपा 25 सीटें आज की तारीख में लाती हुई दिख नहीं रही। हालांकि प्रधानमंत्री का आज साबरकांठा बनासकांठा में भी स्पीच है गुजरात में, जिसमें वो कह रहे हैं कि वहां एक भी सीट जो है वो भाजपा की जाएगी नहीं, 25 की 25 सीटें भाजपा जीत रही। बीजेपी अभी भी कॉन्फिडेंस में है। लेकिन अगर ये हो गया और गोविंद सिंह डोटासरा का बयान, वो चूंकि एक पॉलिटिकल व्यक्ति हैं और bhajanlal Sharma के राइवल पार्टी से हैं और फिलहाल वो वन मैन आर्मी हैं, क्योंकि उनके जो राज्य के प्रभारी हैं वो खुद चुनाव लड़ रहे हैं पंजाब में, रंधावा जो है गुरदासपुर से जहां तक मुझे याद है।
हम्म। हाँ, या गुरदासपुर से।
तो अभी डोटासरा अलग स्वैग में है, तो उनका इंटरव्यू सुना गया है, काफी सुना गया है।
चल, इंटरव्यू पे एक और उनका बयान, उस पर मैं आपकी टिप्पणी चाहूंगा। उन्होंने कहा है कि हम Rajasthan में 25 में से 13 सीटें तो जीत ही रहे हैं। उन्होंने मिनिमम कहा है कि 13 ज्यादा ही जीत रहे हैं।
जी जी
वो ते-, 13 भी उसके बाद उन्होंने कहा हम 24 भी जीत सकते हैं, 21 भी। तो जो 13 सीटें उन्होंने कही, उनमें से जो सीटें उन्होंने गिना उसमें से 6 सीटें ऐसी है जहां पर सचिन पायलट का डायरेक्ट प्रभाव है, या फिर कहे कि अगर वो 6 सीटें वो जीतते हैं, जो जीतते हुए बता रहे हैं उनका दावा है, तो उससे सचिन पायलट का कद बहुत ज्यादा बढ़ेगा। तो मैं एक एक करके उन सीटों पर आऊंगा और आपकी टिप्पणी चाहूंगा किस तरीके से है। आ, उनमें सबसे पहले जोधपुर को लेकर उन्होंने कहा है कि
हाँ, जोधपुर को लेके जो बारह तेरह सीटों को बताया, जोधपुर में सचिन पायलट के समर्थक ही हैं karan singh uchiyarda. Karan singh uchiyarda सचिन पायलट के समर्थन में लगातार सक्रिय रहे हैं। सामाजिक न्याय मंच के प्रोडक्ट है, उसी सामाजिक न्याय मंच के जिसके प्रोडक्ट bhajanlal Sharma भी हैं।
अच्छा ना,
तो ये बड़ी चीज है कि karan singh uchiyarda सचिन पायलट खेमे से हैं कांग्रेस में, प्रदेश सचिव रहे सचिन पायलट के समय में।
हम्म, करीबी माने जाते हैं।
देखते हैं जोधपुर का।
हाँ, अच्छा, एक सीट है दौसा की, जहां से पायलट परिवार का बहुत ज्यादा कर्मभूमि रही है, सांस-, सांसद रहे राजेश पायलट।
जी जी, उनके पिता पिता स्वर्गीय राजेश पायलट जी, उनकी माँ रमा पायलट जी सांसद रहे हैं यहाँ पे।
हाँ, वहां से बिल्कुल
तो दौसा में सचिन पायलट का एक अलग होल्ड है।
बिल्कुल वहां पर मुरारी लाल मीणा को टिकट दिया गया है, करीबी माने जा रहे हैं, जीता है तो उनको जितवाने की जिम्मेदारी उनको दी जा रही है।
जी बिल्कुल,
ऐसा कह रहा है कि जिम-, जिताने की जिम्मेदारी डायरेक्ट उनकी, तो उसको कैसे देख रहे हैं आप?
जी बिल्कुल, सचिन पायलट खेमे की छह सीटों पे बात हुई है, जिसमें बता रहे भरतपुर है, जिसमें संजना जाटव की बात है।
हाँ, भरतपुर है, हाँ बिल्कुल, टोंक सवाई माधोपुर है जिसमें उन वहां से वो विधायक है टोंक से, उसके
जी, टोंक से वो विधायक हैं और दूसरे जो विधायक हैं वो खुद सांसद का चुनाव लड़ रहे हैं, हरीश मीणा उनियारा से।
हरीश मीणा, करौली, करौली धौलपुर की बात चल रही है जहां पर भजन लाल जाटव है।
जी जी बिल्कुल,
फिर उसके बाद Jaipur ग्रामीण की बात चल रही है, वहां पर उन्होंने एक नए चेहरे को अनिल चोपड़ा को, तो
अनिल चोपड़ा। देखिए कुछ चीजें तो अतिशयोक्ति से भरी हुई लगती हैं कि अगर वोट ट्रेंड किस तरफ गया ये तो देखो चार तारीख को पता चलेगा, लेकिन ये बात ठीक कही है डोटासरा ने कि भाजपा सरकार में बदलाव करेगी, इसमें कोई दो राय नहीं।
हम्म, हम्म,
मुख्यमंत्री बदले नहीं बदले ये तो कहना अभी ठीक नहीं होगा, लेकिन मंत्रिमंडल में बदलाव होगा, क्योंकि फिलहाल एक मुख्यमंत्री, दो उप मुख्यमंत्री समेत कुल पंद्रह कैबिनेट मिनिस्टर हैं, पांच राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार हैं और पांच ही राज्य मंत्री हैं।
हम्म,
तो पांच का कोटा खाली है अभी, पांच नए मंत्री बनाए जाने हैं।
हम्म, बनाए जाने हैं।
ठीक है, तो अब इन पांच में जगह के लिए बाकी जो इनकी टीम है वो कितनी एक्टिव रही हैं, इनके विधायक कितने एक्टिव है, रिजल्ट कौन विधायक अपने क्षेत्र में प्रभावी दे पाते हैं उनमें से, क्योंकि यादव एक बड़ा वोट बैंक है। बाबा बालकनाथ की बात चल रही थी, बाबा बालकनाथ स्टार प्रचारक तो बनाए गए, लेकिन बाबा बालकनाथ मंत्री नहीं बनाए गए।
या इनके जो दूसरे जसवंत यादव हैं, डॉक्टर जसवंत यादव हैं, तो यादव बड़ा वोट बैंक है, लेकिन यहाँ मंत्रिमंडल में जगह नहीं पा सका, तो भाजपा को कहीं उसका नुकसान ना हो जाए।
नहीं पा सका।
दूसरा, कास्ट बेस्ड इक्वेशन में कांग्रेस के टाइम में एससी एसटी के नेताओं के पास बड़े प्रभार थे। यहाँ अगर मदन दिलावर किरोड़ी मीणा को छोड़ दें या हेमंत मीणा रेवेन्यू, तो आ, संख्या जो है वो थोड़ी सी बढ़ेगी। एससी एसटी को भी भाजपा मौका देगी और मौका देगी, और मूल ओबीसी जो है उसको भी भाजपा का सीधे तौर पे लगता है, क्योंकि अभी जो टोटल मंत्री का दर्जा है वो 25 में गिना चुका आपको। एक जोगेश्वर गर्ग है जो कैबिनेट मिनिस्टर का दर्जा रखते हैं, Rajasthan की विधानसभा में सचेतक और विधानसभा के अध्यक्ष हैं आपके देवनानी जी। तो विधानसभा में एक उपाध्यक्ष का पद भी है, वो भी मंत्री का दर्जा रखेंगे। उप मुख्य सचेतक भी बनाए जाते हैं और पांच जो है वो मंत्री बनाए जाने, तो सात विधायक अभी एडजस्ट किए जाने की स्थिति में है।
है।
अब कोई जरूरी नहीं है कि 25 के प्लस ही सात होंगे, 25 में से भी कई लोग माइनस होंगे, मतलब परफॉर्मेंस नहीं दे पाए। जालोर सिरोही की सीट अगर हार जाती है भाजपा तो ओटाराम देवासी के उस पे थोड़ा सा भाजपा सोचेगी, क्योंकि वो वसुंधरा खेमे के हैं। लेकिन चूंकि देवासी वोट बैंक वहां डिसाइडिंग पोजीशन पे है, पाली वाली सीट पे, जालोर सिरोही वाले में, और देवासी समाज के धर्मगुरु पुजारी की पदवी रखते हैं ओटाराम देवासी।
हम्म।
लेकिन अगर लुम्बाराम चौधरी वहां नहीं जीत पाते हैं, क्योंकि ओटाराम देवासी के चुनाव में लुम्बाराम चौधरी ने बड़ा शिद्दत से प्रचार किया था, गले मिलते हुए का, तो वीडियो भी वायरल हुआ था, आपने देखा होगा।
हम्म।
तो कई मंत्री जो हैं जिनके यहाँ पे परफॉर्मेंस नहीं रही, क्योंकि शिकायतों पे कांग्रेस कार्रवाई कर रही है ना, ये डोटासरा वाला है तो भाजपा भी करेगी।
बिल्कुल, उन्हें कांग्रेस ने कहा है कि जिनकी
शिकायतों पे भी ये लोग अनएक्टिव रहे तो बिल्कुल जवाब देना होगा।
हम्म जवाब देना होगा उन्हें किसी,
और मुझे लगता है कि भाजपा में ये जो चीज है कि आपको चीजें बदला चुकाना पड़ेगा चीजों का, हर गलती कीमत मांगती है, अशोक गहलोत का डायलॉग है
बिल्कुल। हाँ, अशोक गहलोत बात निक, बात निकली है तो उसी इंटरव्यू पे वापस मैं जाना चाहूंगा। गोविंद डोटासरा ने इंटरव्यू के दरमियान मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम लिया, राहुल गांधी का नाम लिया, प्रियंका गांधी का नाम लिया कि लगातार हमारे नेता है, शीर्ष नेता है और रिलीज करते रहे, बातें कर रहे।
जी।
लेकिन उस इंटरव्यू में उन्होंने अशोक गहलोत का नाम कहीं नहीं लिया, फॉर्मर सीएम का नाम नहीं लिया। इसको आप किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, गोविंद सिंह डोटासरा जो हैं वो चौथी बार लगातार विधायक हैं लक्ष्मणगढ़ से।
हम्म। हम्म हम्म।
2008 में बनते हैं, 13 में बनते हैं और 18 में बनते हैं।
हम्म। हम्म।
13 के टाइम में कांग्रेस की 20 सीटें थी, 20-21 सीटें थी।
हम्म।
उसमें अगर प्रभावी प्रतिपक्ष नेता गोविंद सिंह डोटासरा नहीं बनाए गए, क्योंकि दूसरी बार के विधायक थे, रामेश्वर डूडी प्रतिपक्ष नेता थे, प्रतिपक्ष नेता को कैबिनेट मिनिस्टर का दर्जा होता है। और 23 में भी कांग्रेस की मेजोरिटी है, लेकिन गोविंद सिंह डोटासरा प्रतिपक्ष नेता नहीं बनाए गए, प्रदेश अध्यक्ष हैं वो, पर जो फ्लोर पे उनका जो परफॉर्मेंस है वो गजब का है। फील्ड में भी उन्होंने इस बार परफॉर्मेंस गजब का दिया है, चाहे वो डांस वाला मामला रहा हो और उसके अलावा उनकी स्पीचेस में भी चीजें और उनके ऊपर ईडी की कार्रवाई या तमाम चीजें, तो बीजेपी उन पे लगातार हमलावर रही है।
बिल्कुल।
वो एक बार जरूर बैकफुट पे आए थे जब उन्होंने कहा था कि आरएसएस को बिल में बांट दूंगा, है ना।
हम्म।
तो फिर उनको लगा कि ये तो फिर वो कई जगह चीजें मान मनोबल करते से दिखे, संभालते हुए से दिखे अपने पक्ष में कि भाई ये तो पंगा हो गया। तो उसके अलावा गोविंद सिंह डोटासरा खुद उस कद के नेता बनने की राह में है जिसपे अशोक गहलोत अशोक गहलोत हटेंगे तभी तो नंबर आएगा। आप ये देखिए कि गोविंद सिंह डोटासरा के लगातार स्टेप्स कुछ ऐसे रहे हैं जिसमें उन्होंने अपने आप को साबित करने का प्रयास किया, प्रभावी प्रयास किया और साबित किया भी है उन्होंने।
हम्म।
तो अब अशोक गहलोत की अगर विदाई होती है राजनीतिक रूप से, अगर केंद्र में मान लीजिए कि कांग्रेस इंडिया जो गठबंधन है उसका अगर परफॉर्मेंस नहीं रहता है, अपन चूंकि बात कर रहे हैं संभावनाओं पे, और ऐसी संभावना नहीं बन पाती तो 2019 में भी नहीं बनी थी, राहुल गांधी राष्ट्रीय अध्यक्ष ने इस्तीफा दिया।
हम्म।
तो क्या अब जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं इलेक्टेड मल्लिकार्जुन खड़गे जी, क्या वो इस्तीफा नहीं देंगे?
नैतिकता के आधार पे तो ऐसी तरीके
मतलब कांग्रेस का जो जो प्रोसीजर रहा है उस नाते उनका इस्तीफा बनेगा कि भाई कांग्रेस अगर 50-60 के आसपास रह जाती है और प्रभावी विपक्ष में नहीं आ पाती, या मान लीजिए कि ऐसा एक माहौल बनता है, तो फिर कांग्रेस में एक लॉबी है जो ये चाहेगी कि जिस तरह से राहुल ने एक बड़ी लाइन खींची उस लाइन के आसपास खड़गे भी खींचे, तो फिर कांग्रेस में नेशनल लीडरशिप का विकल्प कौन है?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो अशोक गहलोत अगर वैभव जीतते हैं तो भी अशोक गहलोत को यहां क्या है अशोक गहलोत के लिए बाद में अभी कैंपेन कमेटी के प्रमुख तब तक है जब तक चुनाव है। वैभव गहलोत जीतते हैं या नहीं जीतते उससे फर्क नहीं पड़ेगा। अशोक गहलोत यहां से अगर सेंट्रल कांग्रेस अध्यक्ष के लिए तब मना किया जब उन्होंने यह भी कहा था ना कि कुर्सी मुझे छोड़ नहीं रही है, अब तो कुर्सी ने भी फ्री कर दिया आपको।
तो मना कर चुके हैं, पिछली बार भी उन्हें प्रेसिडेंट बनाने के लिए। हम्म।
तो कांग्रेस का जो काम है प्रभावी विपक्ष देश भर में देने का, वो अशोक गहलोत प्रभावी तरीके से कर सकते हैं।
हम्म।
इसीलिए राहुल गांधी ने उनको कहा कि आप ये कीजिए, आप राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद संभालिए, क्योंकि पॉलिटिक्स 24/7 पॉलिटिक्स करते हैं, राज, राजनीति के जादूगर कहे जाते हैं अशोक गहलोत। तो केंद्र की पॉलिटिक्स में गहलोत जा सकते हैं। अगर वो जाते हैं तो Rajasthan में वैक्यूम है।
तो सचिन पायलट आएंगे।
अगर अशोक गहलोत वहां प्रभावी हो गए तो अशोक गहलोत का अगर अपन ट्रैक देखें पिछले पांच साल का, तो उनका जो एकमेव सिद्धांत यह होगा कि सचिन पायलट किसी तरह नहीं बने, ठीक है, तो फिर कोई भी, तो डोटासरा क्यों नहीं? तो डोटासरा उस राह पे हैं, उस एलिजिबिलिटी की राह पे हैं।
पर आपको ऐसा नहीं लगता प्रदीप जी, अगर ना, नाम सजेस्ट करने को आया कि मानते हैं कि जैसे अशोक गहलोत ऊपर जाते हैं, उस तरफ जाते हैं, सेंटर की तरफ जाते हैं और गोविंद डोटासरा एक मौका पाते हैं तो उनको एक सपोर्ट लगेगा, तो अशोक गहलोत एक
नहीं, वो प्रदेश अध्यक्ष अशोक गहलोत के सपोर्ट से ही बने थे
हम्म, तो इस बार नाम ना लेना ये उसकी रणनीति का है
ना। वो तो कई बार आदमी चूक भी जाता है, लेकिन चूंकि उन्होंने कांग्रेस आला कमान का हिस्सा है, अशोक गहलोत कैंपेन कमेटी के प्रमुख है,
अच्छा। हम्म।
अच्छा, तो प्रदीप जी, क्या कांग्रेस, जहां गोविंद जी उसी इंटरव्यू में कह रहे हैं कि bjp के अंदर खाने कुछ सही नहीं चल रहा है, घमासान, तो क्या वो बात bjp की कर रहे हैं, लेकिन कांग्रेस में भी कहीं अंदर खाने?
कांग्रेस में तो क्लियर है पहले से, वो तो पब्लिक डोमेन में, bjp वाला पब्लिक डोमेन में कम आता है, bjp वाला babu singh rathore का आया पब्लिक डोमेन में, उससे पहले विधानसभा चुनाव में कुछ लोग बागी आए थे तो पब्लिक डोमेन में चीजें आई।
हाँ। हम्म।
अब वसुंधरा राजे बिल्कुल किनारे हैं तो ये तो पब्लिक डोमेन में आ गई चीजें, तो बात तो ठीक कह रहे हैं गोविंद सिंह डोटासरा के bjp में भी सब कुछ ठीक नहीं है। राजेंद्र राठौड़ मार्गदर्शक मंडल में डाल दिए गए हैं, अड़सठ की उम्र है, ज्यादा उम्र नहीं है, अड़सठ की उम्र वाले जोगेश्वर गर्ग मुख्य सचेतक हैं, किरोड़ी मीणा खूब उम्र है।
हम्म।
आप ये देखिए वासुदेव देवनानी तो वो लिमिट जो भाजपा ने तय कर रखी है उसके आसपास हैं, तो भी आज लेजिस्लेटिव असेंबली के चीफ हैं वो।
गोविंद डोटासरा उस इंटरव्यू में राजेंद्र राठौड़ पर भी निशाना साधा है।
वो तो उनका देखो डायलॉग है।
उन्होंने कहा है, उन्होंने कहा है कि पता नहीं इतने बड़े नेता, इतने कद के बड़े नेता कैसे निशाना चूक गए, कैसे ये मौका चूक गए, तो क्या देख रहे हैं इन लोगों को?
तो गोविंद सिंह डोटासरा ने बहुत पॉलिटिकल मैच्योरिटी के साथ खुद को खड़ा किया है।
हम्म।
राजेंद्र राठौड़ और गोविंद सिंह डोटासरा दोनों एक दूसरे पे प्रभावी हमलावर रहे और उन्होंने मीडिया का स्पेस खाए रखा।
हम्म। हम्म।
राजेंद्र राठौड़ चूक गए तारानगर में, गोविंद सिंह डोटासरा जीत गए लक्ष्मणगढ़ में।
हम्म।
तो फिर यह है कि जब प्रतिपक्ष नेता बनाने की बात आई कांग्रेस में तो गोविंद सिंह डोटासरा नहीं थे, हालांकि वो चूंकि प्रदेश अध्यक्ष थे तो ऐसे में उनको प्रदेश अध्यक्ष का कार्यकाल कैरी ऑन रखा गया। अब इधर टीकाराम जूली को बना दिया कि भाई हम दलित वर्ग में एक मैसेज देना चाहते हैं, तो महेंद्रजीत मालविया नाराज हो गए वहां के साहब एसटी को क्यों नहीं, तो वागड़ कांग्रेस के हाथ से निकल रहा है। लेकिन इन सीटों में कई चीजें चौंकाने वाली हैं विशाल, जैसे नाम लिया है कि जिन सीटों पे अब मजबूर मजबूत हैं और कुछ सीटों पे मजबूर वाली स्थिति है।
हम्म। मैं उसी पर आ रहा था।
जी
उस सीटों में उन्होंने एक गठबंधन की सीट है उसका नाम नहीं लिया, वो सीट है नागौर। नागौर का गोविंद डोटासरा ने ना तो ये जिक्र किया कि हम जीत रहे हैं, ना ही ये बताया कि वहां कड़ी टक्कर है, इस तरह का कुछ बयान उनका आया नहीं।
जी, इससे पहले तो मुझे सीटों के नाम एक बार आप हमारे दर्शकों को बताइए, जिन सीटों पे बात हुई है कि हम ये बारह तेरह सीटें जो है,
जिनमें ओके, सबसे पहले जोधपुर, करौली धौलपुर, फिर है Jaipur ग्रामीण, उसके बाद है भरतपुर, दौसा, दौसा के बाद टोंक सवाई माधोपुर, टोंक सवाई माधोपुर, झुंझुनू, गंगानगर, चूरू, सीकर, अलवर, जालोर सिरोही हम जीत रहे हैं, उनका कहना है। उसके बाद बाड़मेर भी, इस तरीके की उन्होंने सीटों का जिक्र किया है।
और बाड़मेर भी जी। इसमें एक चीज देखो कि ज्यादातर सीटें वो हैं जहां जाट प्रत्याशी, ठीक है, गोविंद सिंह डोटासरा भी जाट है, उनको यह पता है कि जाट वोट बैंक कांग्रेस की ओर गया है।
हम्म।
मसलन बाड़मेर में एक तरफा जाट वोट बैंक कांग्रेस की ओर गया है, जैसा गोविंद सिंह डोटासरा इशारा करते हैं। झुंझुनू यहां भी जाट आमने सामने है, नागौर यहां भी जाट आमने सामने, लेकिन नागौर का वो नाम नहीं ले रहे क्योंकि यहाँ कांग्रेस नहीं लड़ रही।
नहीं ले रहे, पर गठबंधन लड़ रहा है।
लेकिन हाँ, लेकिन वो अगर ये कह रहे हैं कि साहब ये कांग्रेस जीत रही है, तो फिर आप सीकर का नाम मत लीजिए क्योंकि वहां भी कांग्रेस नहीं लड़ रही है।
हम्म।
अगर वो सीकर का नाम ले रहे हैं तो उनकी ओर से क्लियर है कि आरएलपी जो खड़ी हो रही है या खड़ी रहने की कोशिश कर रही है, तीन सीटों पे से एक सीट पे आ गई विधानसभा की, आज से पांच साल पहले आरएलपी के तीन विधायक थे, एक सांसद था, अभी सिर्फ एक विधायक बना है और वो ही सांसद बनने की कोशिश कर रहा है। अब उन्होंने दूसरे चरण में जिस तरह से हरीश चौधरी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया, तो क्या अगर हनुमान बेनीवाल सांसद बन गए और खींवसर वाली सीट पर उपचुनाव हुआ तो कांग्रेस गठबंधन कायम रखेगी? कांग्रेस के पास ये विकल्प आ गया है कि साहब सलटाओ आप, है ना, गठबंधन खत्म। लेकिन यहां गोविंद सिंह डोटासरा न तो आरएलपी का नाम ले रहे हैं और न ही भारत आदिवासी पार्टी का नाम ले रहे हैं।
उस पर मैं आ रहा था।
जी, तो मुझे लगता है ये कांग्रेस का एक हिडन एजेंडा हो सकता है कि हमारा बेस वोट खत्म नहीं हो जाए स्टेट लेजिस्लेशन का, इसके लिए लोकसभा सीट हम हार गए कोई बात नहीं, बीजेपी जीत गई कोई बात नहीं, नए व्यक्ति नहीं आने चाहिए। तो यह लोग जो हैं, नया विकल्प नहीं आना चाहिए।
हम्म।
यह लोग जैसे राजकुमार रोत नए विकल्प के तौर पे उभर जाते हैं और नई धारा की राजनीति अगर शुरू कर दी तो यह जो बुजुर्ग राजनेता हैं, जिसमें रविंद्र सिंह भाटी भी है, कि लड़कों ने अगर नया मामला सेट कर दिया तो बुजुर्ग राजनेता उस नए मामले के सिलेबस से बहुत इतर हैं, वो लोग उनको कंपीट नहीं कर पाएंगे रील बनाने में, ऊर्जा में। तो यह बड़ी छटपटाहट है भाजपा कांग्रेस में कि ठीक है हम में से कोई जीते।
हम्म।
आप ये देखिए कि आम आदमी पार्टी को 2000 जो ये चुनाव हुआ था आपका 17 का पंजाब वाला, तो उसमें आम आदमी पार्टी सरकार बनाने की स्थिति में थी, लेकिन भाजपा कांग्रेस मिलकर रोकते हैं वहां पे कि नया नहीं आना चाहिए प्रभु। बाद में आम आदमी पार्टी ने अगले बार में सरकार बना भी ली, लेकिन नया नहीं चाहिए।
हाँ, मेजोरिटी के साथ दोनों हुआ।
बात वो है कि साहब अभी तो आप जीतो मैं आ रहा हूं, उत्तर भीखा मेरी बारी, वो चलता है। तो यहां जैसे अब आप कल अपन महाराष्ट्र की चर्चा कर रहे थे, महाराष्ट्र में सुप्रिया सुले और सुनेत्रा लड़ रहे हैं आमने सामने, वहां भी छह पार्टियां हैं, तो वहां क्या षटकोणीय लड़ाई है।
भाभी नाना। हम्म।
अब यहाँ ज्यादा से ज्यादा त्रिकोणीय हो जाती है, तो वहां कांग्रेस लड़ रही है, बीजेपी लड़ रही है, शिवसेना शिंदे लड़ रही है, शिवसेना ठाकरे लड़ रही है, एनसीपी अजीत पवार लड़ रही है और एनसीपी शरद पवार लड़ रही है। तो चुनाव वहां किस दिशा में जाएगा वो फिर लोग ढंग से इंतजार करते हैं।
बिल्कुल।
यहां तीन कोण है तो तीसरे को तो आउट किया जा सकता है दो मिलके, लेकिन वहां छह में से कैसे सेट हो, बात यही आपको बिहार में मिलेगा, यही उत्तर प्रदेश में मिलेगा, जहां लोग पॉलिटिक्स को बड़ा, यहाँ के विकल्प खड़ा नहीं होना चाहिए। Rajasthan में अगर तीसरा विकल्प लोगों को मिला ही, प्रभावी विकल्प मिला, तो लोग गए हैं तीसरे विकल्प की।
बिल्कुल। तो आप Rajasthan की राजनीति में तीसरे विकल्प की भूमिका देख रहे हैं अगले पांच दस सालों में?
एग्जैक्टली है, लेकिन क्या है कि बड़े नेता जो है बड़ी पार्टियों में रहते हैं, वो चीजें अक्सर मैनेज कर ले जाते हैं। दूसरा क्या है, Rajasthan basically business based prosperous state नहीं है अभी तक।
हम्म
अब होने लगा है, Rajasthan में रिफाइनरी आई है, बिजनेस खड़ा होने लगा है। तो क्या है कि जो फंडिंग है नई पॉलिटिकल पार्टियों की, उनके बड़ा संकट रहता है। बिजनेसमैन लगता है कि यार ये भी हमें तल रहे हैं, ये भी तल रहे हैं अपने के, और तीसरा खड़ा करते हैं। तो मेन तो पार्टियां वही चलाते हैं, आप चंदा वंदा देखो खेल।
हम्म बॉन्ड का चल ही रहा है, चंदा वंदा चल ही रहा है।
तो यह यहाँ पे इतने बड़ा बिजनेस हाउस, यहाँ के बिजनेसमैन बड़े हैं, देश को चलाते हैं, लेकिन वो लोग यहाँ अगर विचार करें तो यहाँ आसानी से चीजें खड़ी हो सकती है।
हम्म।
नब्बे में हुआ ही था जब जनता दल, भाजपा और कांग्रेस तीनों की त्रिकोणीय बनी थी, एक के पचपन आई, एक के पैंतालीस और एक के इतनी आसपास ये सीटें रही थी।
चलिए, तो प्रदीप जी आखिरी टूर मैं मेरी तरफ से ये जानना चाह रहा हूं आपसे कि गोविंद डोटासरा का Rajasthan की पॉलिटिक्स में क्या भविष्य आप देख रहे हैं प्रमुखता से?
गोविंद सिंह डोटासरा का प्रभावी भविष्य है, क्योंकि उनके एक तो स्टेटमेंट, वो दोनों चीजें जानते हैं। गोविंद सिंह डोटासरा वकील हैं पेशे से, तो लेजिस्लेशन में जिस तरीके से वो बात करते हैं वो बिल्कुल टू the point बात करते हैं, जर्नलिस्ट से बात करते हैं वो तरीका उनका अलग है, और वो जब भीड़ में बात करते हैं, भीड़ को कैसे एंटरटेन करना है, कैसे कनेक्ट करना है लीडर से, लीडर की यही तो खासियत है कि आप कैसे कनेक्ट करते हैं, अपनी बात पहुंचाने के लिए उनके मानस को कैसे तैयार करते हैं।
हम्म। हम्म।
गोविंद सिंह डोटासरा उस दिशा में प्रभावी रूप से बढ़ रहे हैं। और दूसरा सचिन पायलट, अशोक गहलोत और गोविंद सिंह डोटासरा, अब तीन हो गए हैं, पहले दो थे। अगर प्रहलाद गुंजल को जिता ले जाते हैं तो गुजर नेता के तौर पे प्रहलाद और सचिन पायलट को फिर सेंट्रल के खाते में डाल दिया जाएगा। तो देखना है क्या फ्यूचर रहता है कि भाई उन्होंने बताया कि ये छह सीटें जो है, ज्यादातर वो पहले चरण वाले पे बात कर रहे हैं।
हम्म।
जालोर सिरोही में वो टक्कर बता रहे हैं, इसका मतलब गोविंद सिंह डोटासरा सौ सौ मान रहे हैं कि वैभव गहलोत सौ सौ जीतेंगे, क्योंकि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस तो उन्होंने संबोधित की थी, स्पीच या डांस उनका जालोर सिरोही में नहीं हुआ था, तो हो सकता है कि वो ये मान ले कि हाँ भाई मेरा डांस नहीं हुआ तो वोट नहीं आएंगे, ठीक है।
नहीं हुआ।
लेकिन ये प्रसन्न की बात हो सकती है, परंतु गोविंद सिंह डोटासरा ने अपने आप को बिल्कुल प्रूव किया है। गोविंद सिंह डोटासरा आ, कोई आश्चर्य नहीं हो कि बतौर प्रदेश अध्यक्ष कंटिन्यू कर जाएं।
मुख्यमंत्री बनने की भूमिका देख रहे हैं अगले पांच दस साल बाद?
बिल्कुल बड़े लीडर हैं सर कांग्रेस की, जो है आज के टाइम में अगर सबसे बड़ा लीडर Rajasthan में कोई कांग्रेस का है ऑन रिकॉर्ड तो वो प्रदेश अध्यक्ष होता है। प्रदेश अध्यक्ष हैं गोविंद सिंह डोटासरा। लेकिन यह है कि अशोक गहलोत की जादुई अगर कला इनके ऊपर चल गई तो अशोक गहलोत कईयों को सलटा चुके हैं, लेकिन लगता है गोविंद सिंह डोटासरा अब मजबूती से कदम रखेंगे। उन्होंने दिल्ली में जिस तरह से परफॉर्म किया बैठकों में और जिस तरह से टिकट बांटे नए लोगों को, 25 में से 24 टिकट बदल दिए।
हम्म।
एक व्यक्ति का टिकट नहीं बदला लेकिन उसे जगह बदली, जोधपुर से जालोर किया अशोक गहलोत के बेटे का, बाकी सारों को बदल दिया।
वैभव गहलोत।
और अगर ये तो दुखड़ा भी गया था रंधावा और गोविंद सिंह डोटासरा ने कि ये चीजें अगर संगठन के हाथ उस वक्त होती, अशोक गहलोत अगर कंप्लीट विधानसभा चुनाव को अपनी मुट्ठी में नहीं लेते तो हम सरकार रिपीट करते हैं, उनका यह दावा है। तो गोविंद सिंह डोटासरा परफॉर्मेंस वाइज प्रभावी रहे हैं, पब्लिक कनेक्शन में अच्छे रहे हैं और कांग्रेस की लीडरशिप में अब एक एक नई चीज देखने को मिल सकती है। और उन्होंने जो कहा है कि सरकार बदल जाएगी या मुख्यमंत्री बदल जाएगा, तो ये चर्चाएं ब्यूरोक्रेसी में चल रही हैं, लेकिन इसमें कितनी सत्यता है उसका कोई आधार नहीं है। परंतु यह है कि आफ्टर इलेक्शन कैबिनेट में एक्सपांशन होगा निश्चित तौर पे, क्योंकि कुछ मंत्रालय ऐसे हैं जो अभी भी थोड़ा सा, जैसे मैं अल्पसंख्यक मंत्रालय की बात करूं तो bjp की गवर्नमेंट में कोई भी मुस्लिम आ, नहीं है, फिलहाल नहीं है कोई भी मुस्लिम।
नहीं, नहीं है
और अगर मैं बात करूं इसकी आपके क्या कहते हैं सुरेंद्र पाल सिंह टीटी को ये मंत्रालय दिया गया था, लेकिन चुनाव हार गए टीटी, इस्तीफा दे दिया, तो ये मंत्रालय फिलहाल भजनलाल शर्मा के पास है। तो अब भाजपा क्या करेगी? तो अल्पसंख्यक वर्ग से आने वाले या तो किसी सिख नेता को या किसी जैन नेता को ये मंत्रालय दिया जाएगा। तो इस तरह से मंत्रिमंडल का होगा, निश्चित तौर पे विस्तार होगा कि ये जो विभाग है या जो सेटअप है, क्योंकि सरकार की ओर से तो अभी काम शुरू नहीं हुआ, नया बजट आया उसके तुरंत बाद आचार संहिता लग गई। अब बजट के तहत वही बजट के अनुमान जो प्रस्तुत किए गए, जिसको कहते हैं लेखानुदान प्रस्तुत किया गया था, लेकिन बजट तो पेश होगा विधानसभा में। अब ये जो सात महीने ये गिने जाएंगे, लोग बात करेंगे कि सात महीनों में क्राइम रेट क्या रहा, सक्सेस रेट क्या रहा। और कांग्रेस, ये जो बजट सत्र था, ये तो क्योंकि इसमें बजट चीजों पे तो चर्चा ही नहीं हुई, नए लॉ नहीं आए, तो मानसून सत्र में कुछ चीजों पे काम होगा।
बिल्कुल।
मसलन की नई संसद में अगर भारत की जो बेसिक विधियां बदली हैं, सिविल लॉ बदला है, क्रिमिनल लॉ बदला है, एविडेंस एक्ट बदले हैं, तो अब उन एक्ट को स्टेट, क्योंकि क्राइम जो है वो सब्जेक्ट ऑफ स्टेट है, है ना, तो स्टेट में वो लॉ पास होंगे तो यहाँ बहस होगी, चर्चाएं होंगी बहुत। अब उसमें भजनलाल शर्मा और उनकी टीम कैसे कंपीट करेगी, ये देखने वाली बात होगी।
हम्म।
और अगर देखें कि यहाँ bjp में वसुंधरा राजे, अगर मान लीजिए भाजपा बहुत ज्यादा सीटें गंवाती है तो वसुंधरा राजे का क्या, क्योंकि भाजपा फिर उस स्थिति में आ जाएगी कि क्या किया जाए। अगर मान लीजिए कुछ नेता जीत जाते हैं इसमें, जिस तरह से नाम लिया गया है झुंझुनू सीट का कि अगर जीत गए, अलवर सीट अगर जीत गए, ठीक है, चूरू, मैं जो बताना चाह रहा हूं वो ये है कि अगर ये नागौर जीत जाते हैं और ये जीत जाते हैं, शिव मान लीजिए रविंद्र भाटी जीत जाता है या टोंक सवाई माधोपुर जीत जाते हैं, तो ये सीटें ऐसी हैं जहां ये विधायक हैं जो चुनाव जीतने वाले जो संभावित लोग हैं या जिनकी बात की जा रही है, तो यहाँ उपचुनाव होंगे विधानसभा, तो फिर आ, ऐसा नहीं चलेगा।
चूरू का नाम लिया गया है। हम्म। वापस यस,
फिर ये है कि अगर विपरीत मैंडेट गया तो फिर भाजपा को प्रभावी परफॉर्म करना होगा। और वसुंधरा राजे की एंट्री नहीं होना इस चुनाव में, लोकसभा चुनाव में वसुंधरा राजे का परफॉर्मेंस नहीं होना भाजपा को कहीं नुकसान तो पहुंचाएगा। और वोटिंग परसेंटेज गिरना अपने आप में बा, बड़ी बात है, क्योंकि लोगों को इस डेमोक्रेटिक व्यवस्था में एक बड़ी, लगातार चौदह में बढ़ता है, फिर उन्नीस में और बढ़ता है, लेकिन उससे आप एक बहुत बड़े पैमाने पर डिक्लाइन हो गए हो। Rajasthan में नहीं, यूपी में बड़े पैमाने पे वोट गिरा है, तो किस दिशा में जाएगा चुनाव, ये देखने वाली बात होगी। और Rajasthan का तो बहुत सारे नेताओं का फ्यूचर तय होगा, बहुत सारे नेताओं का। वो नेता जो उन्नीस सौ नब्बे के आसपास इलेक्शन में आए थे, मैंने पहले कहा था, मतलब आज से छह महीने पहले जब हम विश्लेषण करते थे तब मैंने कहा था कि नब्बे के चुनाव में ये लीडर एस्टेब्लिश हुए थे, जिनमें राजेंद्र राठौड़ थे, जिसमें मदन दिलावर थे, जिसमें कालीचरण सराफ थे, जिसमें वासुदेव देवनानी जैसे लोग ये ओम बिरला, आपके ये लोग, इन लोगों की एंट्री का टाइमिंग था वो नब्बे और उसके बाद वाला दो हज़ार तक, और अब विदाई वाला काल, ठीक है, हर तीस पैंतीस साल में पॉलिटिक्स अपने आप को रिमर्ज करती है।
बड़े लोग थे, बड़े कद्दावर थे बदलती होती है।
तो नेता का जो टाइमिंग है वो युवा अवस्था में आया तो लंबा चल जाएगा, बुजुर्गियत में आया तो फिर वो अपने पुत्र के लिए प्रयास करेगा। तो अशोक गहलोत अब उस टाइम में है, 89 में वो चुनाव हारे थे जोधपुर से जसवंत सिंह से, उसके बाद लगातार पांच चुनाव जीते अशोक गहलोत। तो आ, कुल मिला के पांच बार सांसद रहे जोधपुर से, वो एट नाइन्टी वन में बने, नाइन्टी सिक्स में बने, एट में, नाइन में, तो नाइन्टी एट में तो फिर उपचुनाव हुआ उनके लिए सरदारपुरा से, और वहां से पांच बार लगातार, तो कुल पांच बार सांसद रहे हैं जोधपुर के। पर अब जो टाइमिंग है तो नई पीढ़ी को, तो कांग्रेस में डोटासरा ने एक काम तो प्रभावी किया कि यूथ को बड़े पैमाने पर टिकट दिया, जिसमें वो Jaipur ग्रामीण की बात कर रहे हैं जो अनिल चोपड़ा हैं, जिसमें वो बात कर रहे हैं आपके अलवर की जहां पे ललित यादव हैं, जिसमें वो बात कर रहे हैं चाहे चूरू की राहुल कस्वां को दिया है।
हम्म।
तो यह एक चीज है। लेकिन यहाँ एक चीज ये भी क्लियर है कि उन्होंने जिन सीटों के नाम लिए हैं उसमें गठबंधन वाली सीट पे अमरा राम के अलावा किसी का नाम नहीं लिया, ठीक है।
हम्म, ये ये देखने वाली बात है।
और सचिन सॉरी अशोक हनुमान बेनीवाल की बात करें तो यह है कि आरएलपी जो है वो बढ़ रही है, नहीं बढ़नी चाहिए। तो हो सकता है कांग्रेस ने कोई खेला कर दिया हो कि यहाँ हनुमान बेनीवाल के साथ कोई खेल हो गया हो, लेकिन अगर ऐसा हो गया तो हनुमान बेनीवाल विधायक तो रहेंगे, वो विधानसभा में फिर उनकी परफॉर्मेंस देखने लायक होगी। मैंने एक बात और कही थी कि मैंने आठ नौ नाम ट्विटर पे लिखे थे कि ये लोग अगर सदन पहुंचे तो आठ नौ लोगों के नाम लिए थे मैंने कि अगर ये लोग लोकसभा में पहुंच गए तो लोकसभा में पिछले दस साल में Rajasthan में कोई बेस्ट परफॉर्मर मुझे नजर नहीं आया। इन the best parliamentarian जरूर रहे हैं पीपी चौधरी, लेकिन बाकी जो नेता हैं वो जैसे कहते हैं ना कि संसद में उबाल लाने वाले, कि आज ये नेता Rajasthan का बोला है। जैसे हम सुनते हैं मनोज कुमार झा को सुनते हैं, बिहार से आते हैं, आरजेडी के राज्यसभा में आते हैं, त्रिचु शिवा को साउथ से सुनते हैं हम, डेरेक ओब्रायन को सुनते हैं, भाजपा के सुधांशु त्रिवेदी को सुनते हैं, आम आदमी पार्टी के संजय सिंह को सुनते हैं, हम सुनते हैं इनको कई नेता जो महाराष्ट्र से आते हैं, आप देखिए संजय राउत बोलते हैं, इवन हाँ स्मृति ईरानी, सुप्रिया सुले, ठीक है।
बिल्कुल ऐसे कई नेता हैं, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अमेठी से स्मृति ईरानी को सुनते हैं, सुप्रिया सुले।
तो ये कई लोग बहुत प्रभावी है। लेकिन अगर Rajasthan से मैंने कुछ एक लिस्ट दी थी कि अगर इस बार रविंद्र सिंह भाटी जीतते हैं, इस बार अगर जीत जाते हैं राजकुमार रोत, इस बार अगर जीत जाते हैं प्रहलाद गुंजल, इस बार अगर जीत जाते हैं राव राजेंद्र सिंह, इस बार अगर जीत जाते हैं प्रताप सिंह खाचरियावास, या इस बार जीत जाते हैं राहुल कस्वां, या इस बार जीत जाते हैं अमरा राम, और अगर इस बार जीत जाते हैं हनुमान बेनीवाल, ये सारे जीत गए तो इस बार Rajasthan की ओर से तय होगा कि लेजिस्लेशन में, चलो हमारे यहाँ पे जो सेंट्रल लेजिस्लेशन है जिसके दो पार्ट हैं, उनके मुखिया जरूर Rajasthan के हैं जो मैनेज कर रहे हैं, लेकिन इस बार ये हुआ कि साहब ये लोग अगर सदन पहुंच गए तो सर बिल्कुल प्रेजेंस मार्क होगी, Rajasthan की प्रेजेंस मार्क होगी, क्योंकि आवाज नहीं उठी।
प्रेजेंस मार्क कराएंगे अपनी, बिल्कुल बिल्कुल जरूरी है।
चीजें वैसे ठीक है कि आप हरीश चौधरी सांसद रहे बाड़मेर से, राहुल गांधी के नजदीकी रहे हैं, सब कुछ है, ठीक है, अखबारों में खबरों में, लेकिन जो ऑन रिकॉर्ड चीजें होती हैं कि जब आप सुनिए Rajasthan से कुंवर जसवंत सिंह तंवर जब राज्यसभा में सांसद थे तो उनकी फॉरेन अफेयर्स पर डिबेट्स पढ़िए आप राज्यसभा में। यहां से जब शीशराम ओला होते थे या और भी यहां से प्रोफेसर शांतिलाल कोठारी राज्यसभा के सांसद थे, आप उनकी डिबेट्स पढ़िए कि किस तरीके से उन्होंने देश के एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स को लेकर काम किया प्रभावी। या आप देखिए यहां से लोकसभा में या आपके भरतपुर के वो पंडित रामकिशन को देखिए आप, तो कुल मिला के ये लोग लगातार, जैसे आज अपन बात कर रहे हैं लेजिस्लेटर पे, तो आज एक प्रभावी लेजिस्लेटर है, उनका उनकी जयंती है, मधु लिमये उनका नाम था, समाजवादी नेता थे, शिष्य थे लोहिया के, दोस्त थे जॉर्ज फर्नांडिस के।
हम्म बिल्कुल
वो जब ऐसे बगल में कागजों का पुलिंदा दबा के जब लोकसभा में प्रवेश करते थे तो ट्रेजरी बेंच जहां अफसर बैठते हैं तो उनकी फूंक सरक जाती थी कि आज तो दो चार सस्पेंड होने ही हैं। और कमाल के लेजिस्लेटर जिन्होंने संसद में प्रभाव प्रभावोत्पन्न प्रदर्शन किया, उसमें मधु लिमये का नाम है, जॉर्ज फर्नांडिस का नाम है, चंद्रशेखर का नाम है, वाजपेयी का नाम है, मोहन धारिया का नाम है, राजनारायण का नाम है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ऐसे लोग रहे हैं। तो ये लोग अगर, जैसे मैंने आठ नौ नाम गिनाए, ये अगर लोकसभा पहुंचते हैं तो फिर गर्दा कटा रहेगा कि साहब Rajasthan वाले आगे भी Rajasthan वाले, बाकी तो यूपी, बिहार, बंगाल, पश्चिम वगैरह ये तो छाए रहते हैं, दक्षिण वगैरह। तो अपना ये है, बाकी इनसे पार्टी और वो अपना कोई वो ज्यादा लगाव नहीं, लेकिन ये है कि एक कहीं ऊर्जा नजर आती है तो ठीक है, वो ऊर्जा किसी सदन पे अगर रिकॉर्ड हो रही है तो उसे सुना जाना चाहिए। अब पब्लिक ने क्या मैंडेट दिया उसी पे अपना ये सिर्फ एक कयास है।
कयास है। चलिए, कयासों का दौर इसी तरह से चलता रहेगा। आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए हमारी ये बातचीत आपको कैसी लग रही है, किन मुद्दों पर हमें बात करनी चाहिए। इसी तरह thinQ360 को देखते रहिए, बेल आइकन को दबाइए और तब तक हमें अपना प्यार पहुंचाते रहिए। शुक्रिया।